uttar pradesh के गाज़ियाबाद में बुधवार को 24 घंटे में 3,743 लोगों की कोरोना जांच रिपोर्ट आने पर 12 छात्रों समेत 75 लोग कोरोना संक्रमित मिले। पिछले तीन महीने में एक दिन में सबसे अधिक संक्रमित मिलने का भी रिकॉर्ड टूट गया। इनमें 9 की उम्र 2 से 12 वर्ष, 8 की 13 से 20 वर्ष, 36 की 21 से 40 वर्ष, 16 की 41 से 60 वर्ष और 6 संक्रमितों की उम्र 60 वर्ष से अधिक है। बता दें कि बीते 24 घंटे में संक्रमण दर शून्य दशमलव सात शून्य प्रतिशत से बढ़कर एक दशमलव आठ चार प्रतिशत हो गया। तिरपन संक्रमित ठीक हुए। दो सौ अंठानवे सक्रिय मरीजों का इलाज होम आइसोलेशन में चल रहा है। अब तक बासठ स्कूलों के तेईस अध्यापक समेत एक सौ अठारह छात्र संक्रमित मिल चुके हैं। स्कूलों में कोरोना जांच बढ़ा दी गई है। इस बार स्कूली छात्र अधिक संक्रमित हो रहे हैं। अब तक पचपन स्कूलों के बीस अध्यापकों समेत एक सौ एक छात्र संक्रमित मिल चुके हैं। कोरोना जांच बढ़ा दी गई है। मार्च दो हज़ार बीस से लेकर पच्चीस अप्रैल दो हज़ार बाईस के बीच जिले में अट्ठाईस लाख इक्यासी हजार तीन सौ बाईस लोगों की कोरोना जांच के सापेक्ष पिचासी हजार तीन सौ तैंतीस लोग संक्रमित हुए। चौरासी हजार पाँच सौ सतासी स्वस्थ हो चुके, चौंसठ हजार नौ सौ इकहत्तर घर पर और उन्नीस हजार छह सौ सोलह संक्रमित अस्पताल में रहकर ठीक हुए। चार सौ तिहत्तर संक्रमितों की मौत हुई। वर्तमान में सक्रिय मरीजों की संख्या दो सौ तिहत्तर है। सीएमओ डॉक्टर भवतोष शंखधर का कहना है कि शहर के लोगों का दिल्ली और नोएडा में आना जाना रहता है। ऐसे में वहां केस बढ़ने पर संक्रमण का ग्राफ जिले में भी बढ़ जाता है। कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग और जांच बढ़ा दी गई है। कोरोना और वैक्सीनेशन से जुड़ी जानकारी से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।